Polar Bear जो Pol पे रहते हैं, वो भी अपने लाइफ में Physics यूज़ करते हैं कैसे? देखते हैं Polar Bear आइस की उपर चलते नहीं है, वो रहंगते हैं क्यों रहंगते हैं? क्योंकि जैसे वो रहंगना शुरू कर देते हैं, तो उनका Surface Area बढ़ा देते हैं तो Surface Area बढ़ाने से Pressure Decrease होता है क्यों? क्योंकि आपको पता है Pressure Equal To Force Upon Area Area बढ़ाने से Pressure Decrease हो गया और उसके वज़े से Ice Break नहीं होता है और उनकी जान बच जाती है तो जैसे Polar Bear ने अपने लाइफ में Physics यूज़ किया, क्या वह इसी आप करते हो? तो मुझे बताईए, क्या Surface Area पर Friction पर Depend करता है? अगर Depend करता है तो Comment Box में बताईए, हाँ या ना तो ऐसे ही इंटरिस्टिंग वीडियो के लिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब चिए